What's up what's up what's up so भाई साहब, कई सारे बच्चों के मैं देख रहा हूं आज की डेट में जो सवाल आ रहे हैं, इवन मेरे पास आए, आकाश सर से भी मेरी बात होती है, डाउट सपोर्ट पे उनसे पूछ रहे थे, सर एक काम करो, हमको ना चैप्टर वाइज वेटेज दे दो, हमको कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दो, कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको हम करके जाएं तो उनसे क्वेश्चन पक्का पक्का आएगा ही आएगा। मैं आपको एक बात बोलता हूं सर, मान लो मान लो आपके जो फैकल्टी है वो आपको एकदम श्योर शॉर्ट बता देते कि यार ये वाले जो टॉपिक्स है ना, इनसे आपके पेपर में 60 मार्क्स का आएगा ही आएगा। तो मुझे एक बात बताओ, क्या इसका यह मतलब है कि आपने वो 60 मार्क्स के टॉपिक्स को करके ही करके जाना है एंड बाकी टॉपिक्स को इग्नोर कर देना है? क्या यह मतलब है? Answer is no, answer is no. 60 marks के अगर वो टॉपिक आएंगे ही आएंगे तो उनको तो आपने अच्छे से करना ही है, बट क्या मैं बाकी 40 को इग्नोर कर सकता हूं? नहीं सर, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। बताओ क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा देखा गया है कि जो श्योर शॉर्ट टॉपिक्स होते हैं, जैसे अगर मैं एफआर की बात करूं फाइनेंशियल ca final में, business combination, consolidation, financial instrument, leases, revenue recognition, इनसे जब भी कोई क्वेश्चन आता है तो आईसीएआई इसमें ज्यादा अच्छी एडजस्टमेंट डालता है। इवन अगर आप नवंबर 23 का पेपर देखो तो जो पहला क्वेश्चन था कंसोलिडेशन का, भले ही वो ए कैटेगरी टॉपिक है, भले ही उस टॉपिक से क्वेश्चन आना ही आना है, बट उसी क्वेश्चन ने सबकी दुनिया हिला दी। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जितनी ज्यादा आप अपनी कवरेज को बढ़ाते हो उतना आप कंफर्टेबल होते हो एग्जाम में, क्योंकि जो वो कैटेगरी बी और सी के टॉपिक्स हैं उसमें से आईसीएआई जनरली आसान क्वेश्चन पूछता है। तो ये बात जनरली मेरे को लगता है हम एज अ स्टूडेंट निग्लेक्ट कर देते हैं, हम सोचते हैं सिर्फ A category B category topic को एकदम तमीज से करके जाएंगे एंड फिर वो जो बी और सी वाले थोड़ी बहुत चीजें होती है उसको छोड़ जाते हैं। बट अगर मैं कहूं क्वेश्चन जो एग्जाम में आ रहा है वो आसान उन्हीं कैटेगरी से आ रहा है, तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता आप एक रिस्क ले रहे हो? आप वो जो 60 मार्क्स की प्रिपरेशन करके जा रहे हो, अगर आईसीएआई ने उसमें से कुछ टफ पूछ लिया तो कहीं ना कहीं it will be very risky for you. Answer is yes. तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ठीक है, it is good to do that ABC analysis, it good to go with that smart analysis. Smartness से मेरी कंप्लेंट नहीं है, कंप्लेंट है स्मार्टनेस के चक्कर में हार्डवर्क को मत निग्लेक्ट करना, स्मार्टनेस के चक्कर में हार्डवर्क को मत निग्लेक्ट करना। इवन कई बार स्टूडेंट्स मुझे बोलते हैं सर जैसे आपने पिछली बार हमको मस्ट do topics दिए थे, क्या आप इस बार भी दोगे? Answer is yes. एक बार आईसीएआई एमटीपी टू रिलीज करता है ऑडिट के लिए, इवन I will share कि यार ये ये मस्ट do topics है, इनको तो आपने करके जाना ही है, बट इसका ये मतलब नहीं है आप बाकी टॉपिक्स को निग्लेक्ट कर दो, because at the end of the day if अगर आईसीएआई कुछ टॉपिक्स में टफ क्वेश्चन पूछता है और मान लो आप सिर्फ वही करके गए हो, बाकी चीजें नहीं करके गए हो, तो कहीं ना कहीं गेम आपके लिए थोड़ी सी टफ हो सकती है। अभी भी काफी टाइम आपके पास बचा है और ऑडिट में तो चाहे ca inter हो या ca final हो, दोनों में तीन तीन दिन है, तो आप ऐसा भी नहीं कह सकते सर लास्ट मोमेंट पे मैं कैसे रिवाइज करूंगा। रिवाइज तो आप कर पाओगे, बस आपके अंदर वो तमन्ना होनी चाहिए, आपके अंदर वो अपनी खुद के लिए एक रिस्पेक्ट होनी चाहिए कि यार इस बार जब मैं अपना एग्जाम दे रहा हूं तो I need to give my best. हम कई बार एग्जाम देके बोलते हैं, रिजल्ट के टाइम पे बोलते हैं यार मैंने तो अपना बेस्ट दिया था। अब आपसे सवाल आपको अपने आप से अब पूछना है, क्या मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, क्या मैं अपना बेस्ट दे रही हूं? अगर answer is yes then you are on the right track. So make sure आप थोड़ी सी भी ऐसे ना काम चोरी ना करो।
जस्ट मेक श्योर जो भी चीजें उनको प्रॉपरली कवर करके चलो। मैं ये नहीं कह रहा हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर करना है, बट मैं ये भी नहीं कह रहा सिर्फ सिक्सटी परसेंट करके चले जाओ। कहीं ना कहीं try to get that balance की कम से कम eighty to eighty five percent, eighty to eighty five percent syllabus पे आपका कंफर्ट होना चाहिए। अगर eighty to eighty five percent syllabus पे आपका कंफर्ट है, कभी भी आपको फिफ्टी और सिक्सटी स्कोर करने में टफनेस नहीं होगी। So this is not only applicable to F R, this is not only applicable to audit, but for all the subjects. ये सब जो चीजें होती है ना, प्रायोरिटी टॉपिक्स, प्रायोरिटी क्वेश्चंस, ये सब चीजें आपको बस फैसिलिटेट करने के लिए कि कहीं ना कहीं इन चीजों को प्लीज निग्लेक्ट मत कर जाना। इनको तो आपने करना ही है, बट बाकी जो चीजें हैं ना उनको भी इग्नोर नहीं कर सकते। सो प्लीज इतनी सी बात को समझना। I understand this is common sense, but कहीं ना कहीं ना हम इस स्टेज पे ये सब भूल जाते हैं। हम इस स्टेज पे सोचते हैं यार जो मेरा फैकल्टी कह रहा है ना बस ये टॉपिक करके जाऊंगा, बाकी सब भाड़ में जाए। ऐसा नहीं होता, <laughs> ऐसा नहीं होता। इट्स योर फ्यूचर। कहीं ना कहीं आपके सिक्स मंथ्स बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये जो समय है ना, ये जो लास्ट वन मंथ है, इसमें बस अब आपने गिव अप नहीं करना। Make sure you are giving your best, make sure आप सारी चीजों को प्रॉपरली कवर करके चल रहे हो, बिकॉज अल्टीमेटली जब आप चीजों को अच्छे से कवर करके जाते हो ना, कॉन्फिडेंस खुद ही होता है। फिर आप खुद ही बोलते हो आईसीएआई को जो पूछना है पूछ ले, मैं तो रॉक कर दूंगा। आई होप ये वीडियो सुन के आपको थोड़ी सी एक अंडरस्टैंडिंग आई, थोड़ा सा एक विजडम डेवलप हुआ on how to approach your exams. And trust me, मैंने ये चीज खुद रियलाइज की थी जब मैं ca final के एग्जाम्स दे रहा था। जो टॉपिक्स जनरली बच्चे छोड़ के जाते हैं, जैसे टैक्सेशन में पेनल्टीज छोड़ के जाते हैं, टैक्सेशन में रिटर्न फाइलिंग वाले टॉपिक्स छोड़ के जाते हैं, टीडीएस, टीसीएस, बाद वाले जो टॉपिक्स छोड़ के जाते हैं, इन सबसे क्वेश्चन जनरली आसान आता है। और जो स्टार्टिंग वाले टॉपिक्स होते हैं जो हर बच्चा करके जाता है, उसी में आईसीएआई थोड़ी चीजें मिर्च मसाला लगाता है। तो ये एक छोटी सी बात है जो आपको समझ के चलनी है, and I think everything will be really really well. So tension नहीं लेने का, अच्छे से पढ़ाई करने का। जब हम पढ़ाई अच्छे से करते हैं ना, फिर टेंशन का कोई स्कोप ही नहीं है। फिर एक कॉन्फिडेंस आता है कि यार हाँ कुछ भी हो जाए तेरा भाई धूम मचा देगा। So I hope this video is crystal clear to you. यूं ही खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। इस चैनल पे और भी कई सारे अपडेट्स आते रहेंगे for the coming exams, so make sure you are subscribed for more such updates. लगे रहो।